नमस्कार दोस्तों, आज हम बताएँगे कट वाली baju design बनाने का। तो ये हम अस्तर को कट कर रखे हैं, देखिए ये दो फोल्ड करके इस तरह से फिर फोल्ड कर दिए तो चार फोल्ड हो गया। अब इसके ऊपर पहले बाजू की लंबाई हम नापेंगे, जितनी रखनी है उतनी अपनी बाजू की लंबाई को रख के और आधा इंची आगे की तरफ से और आधा इंची जो पीछे की तरफ से सिलाई मार्जिन जाएगा उसका निशान मैं लगा रही हूँ। उसके बाद यहाँ से मैं दिल का डिजाइन शेप दे रही हूँ। इस तरह से हमने शेप दे दिया। उसका इस तरह इस तरफ टर्न करके इसको हल्के हाथ से थपथपा दूंगी तो दोनों साइड आ जाएगी। अब ये आ गई। अब इसको यहाँ पे फिर यहाँ पे डार्क कर लेंगे, उसके बाद बीच से यहाँ पे खोल देंगे तो दोनों बाजू कट जाएगी। कटने के बाद फिर इसको इस तरह से पलट के इसके ऊपर थपथपा दिए तो इस पे भी निशान आ गए। अब इस पे भी चौक से डार्क कर लेंगे निशान को। वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आप सीख पाइएगा, समझ पाइएगा। तो हम नीचे लिए कपड़ा साड़ी वाली और ऊपर लिए अस्तर वाली कपड़ा, इस दोनों को सेंटर से मिला के आधे इंची जो मैं आगे की तरफ जो मार्जिन छोड़ी थी वहाँ से सिलाई लगा ली है। उसका बाद ये अस्तर को आगे की तरफ टर्न करके इस तरह से टर्न करके नाखून लगा दूंगी। उसके बाद यहाँ हमने रेडीमेड डोरी ली है, आप चाहे तो कपड़ा का भी डोरी यहाँ पे बना के रख सकते हैं। उसके बाद इस तरह से डोरी को सेंटर में रख के उसके बाद यहाँ पे इसके ऊपर सिलाई लगा लूँगी। तो स्टार्टिंग में पहले यहाँ पे एक आध दो बार टाँका भर के सिलाई करेंगे ताकि ये डोरी मजबूत से पक्की से लग जाएगी। उसके बाद इस निशान के ऊपर यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। वीडियो पूरा देखिएगा यदि आपको सीखना है और समझना है, आगे बढ़ना है तो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ सेंटर से इसमें कट करके बीच का जो एक्स्ट्रा कपड़ा जो है इसको कपड़ा को निकाल देंगे। और उसके बाद सेंटर में छोटा छोटा कट डाल के इस तरह से सिलाई को बचाते हुए कट को डाल दूंगी। कट डालने के बाद यहाँ पे सीधा कर लेंगे, सिलाई को पलट देंगे, सिलाई अंदर चली जाएगी। डोरी भी आगे की तरफ देखिए कितनी आसान से निकल गई। अब ये सेंटर जो है इसको नोकीली कोई चीज़ लेके यहाँ पे ये सेंटर को निकाल देंगे आगे की तरफ। तो देखिए बहुत अच्छा से निकल के आ गई हमारी नोकी। उसके बाद इसकी किनारी से एक सिलाई लगा दूंगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट कीजिएगा। चैनल का नाम है shobha silai. फेसबुक पे भी shobha silai के नाम से मेरा चैनल चल रहा है, वहाँ भी जाके फॉलो कीजिए। और इसके ऊपर मैं पूरे में सिलाई लगा दी। अब इसके ऊपर हमने ये लेस लिया है, उसके बाद इस लेस को अटैच करेंगे। तो जहाँ जहाँ पे कॉर्नर वाली भाग है वहाँ पे लेस को अच्छे से फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगाऊंगी।
इस तरह से एकदम अच्छे से लेस को बिठाते हुए यहाँ पे गोलाई वाली भाग पे थोड़ा सा लेस बैठाने में प्रॉब्लम होती थी। एकदम लेस को बिल्कुल खींचेंगे नहीं, लेस को ढीला रखेंगे और नहीं कपड़ा को खींचेंगे, दोनों को एक बराबर से रखते हुए सेट करते हुए आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ जब आप सभी को ये वीडियो देखिएगा तो सीखिएगा, समझिएगा और आगे बढ़िएगा, एक ही बार में सीख जाइएगा अच्छी तरह से। इस तरह से हमने पूरे बाजू के ऊपर मैंने लेस डिजाइन फिट कर दी लेस। और देखिए कितनी आसान तरीके से हम यहाँ पे फीता में थोड़ी थोड़ी सी कपड़ा को मैं लटकन लगा रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे दूसरा भी लटकन लगा सकती है रेडीमेड। तो इस तरह से हमने लटकन कपड़ा को सिल के यहाँ पे रेडी कर दिए। इसको सीधा करके बराबर से इसको कट कर देंगे। तो देखिए कितनी आसान तरीका से आगे के Dil design शेप वाली कट वाली मैं बनाने को बताई हूँ। तो उम्मीद करती हूँ जो मेरी ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, पसंद आई हुई होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। फिर मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में।